इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्टैटिक्स जी के टेस्ट सीरीज नंबर 25 के बारे में, जो रुक्मिणी पब्लिकेशन की ओर से आने वाले स्टैटिक्स जी के बुक से। इस वीडियो में बात करेंगे कुल मिलाकर के एसएससी, बीएसएससी और रेलवे सिविल कोर्ट जैसे कई एग्जामों के लिए। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। क्वेश्चन नंबर एक से शुरुआत करते हैं। लज्जा पुस्तक की लेखक लेखिका कौन थी? लज्जा पुस्तक के लेखक की बात तस्लीम नसरीन है। तस्लीम नसरीन थी जो बांग्लादेश की बागी लेखिका थी। यह जो है बाबर मस्जिद से, बाबर मस्जिद के विध्वंस के परिणामस्वरूप बांग्लादेश के हिंदुओं पर किए गए अत्याचार का उल्लेख किया गया है लज्जा नामक पुस्तक में। बाबरी मस्जिद का विध्वंस कब किया गया? तो 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को किया गया था। उन्नीस सौ बानवे को किया गया था, तो अपना याद रखना है। किरण बेदी की बात की जाए तो भारत की पहली महिला आईपीएस रही है। अरुंधति राय की बात की जाए तो ये जो है नर्मदा बचाओ आंदोलन में मेधा पाटेकर का भरपूर साथ दिया था, तो आपको ये भी याद रखना है। Next question number second, Umakant और रमाकांत गुंडेचा बंधु बंधु क्या है? यह जो है सो ध्रुपन ध्रुपद गायन से संबंधित है। ध्रुपद में संस्कृत अक्षरों का प्रयोग किया जाता है और इसका उद्गम मंदिर में हुआ है। डागर घराना, डागर घराना, दरभंगा घराना, मल्लिका परिवार, बेतिया घराना, तलवंडी घराना ध्रुपद गायन के भिन्न रूप है, आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर थ्री, महात्मा गांधी की बात की जाए तो इन्होंने हिंद स्वराज लिखा था, जबकि Ram Manohar Lohia the wheel of history नामक पुस्तक लिखा था। जबकि राजेंद्र प्रसाद की बात की जाए तो इंडिया डिवाइडेड ऑप्शन ए सही है। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक लिखा था, तो एक ए का जो है सो चार ऑप्शन के हिसाब से आपका ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। तो महात्मा गांधी की बात की जाए तो इन, इनके द्वारा लिखा गया पुस्तक था हिंद स्वराज। हिंद स्वराज राम मनोहर लोहिया के द्वारा लिखा गया पुस्तक था the wheel of history. Third number Rajendra Prasad के द्वारा लिखा गया इंडिया डिवाइडेड और मौलाना आज़ाद के द्वारा लिखा गया था इंडिया विंस फ्रीडम। तो ऑप्शन ए सी आपके सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार, जननी सुरक्षा योजना कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था? जननी सुरक्षा योजना का उद्देश्य संस्थागत प्रसव को प्रोत्साहित संस्थागत प्रसव को प्रोत्साहित करने का मुख्य उद्देश्य था जननी सुरक्षा योजना का। इस योजना के तहत गर्भवती महिला की डिलीवरी होने उसके बैंक अकाउंट में छः हज़ार रुपया छः हज़ार रुपया दिया जाना दिया जाता था। इस योजना की शुरुआत की बात करें तो बारह अप्रैल 2005 को किया गया था। बारह अप्रैल 2005 को किया गया था। Question number five, admiral गोर्सकोव, एडमिरल गोर्सकोव क्या थे? विमान वाहक जहाज है, विमान वाहक। एडमिरल गोर्सकोव जो है सो नौसैनिक विमान वाहक जहाज है, आप सभी को याद रखना है। एडमिरल, एडमिरल गोर्सकोव का ही एक नया नाम आईएनएस विक्रमादित्य, आईएनएस विक्रमादित्य है। एडमिरल गोर्सकोव को के नया नाम जो है सो आईएनएस विक्रमादित्य आपको याद रखना है। Next question number six, global त्रिभुज एक विशेष क्षेत्र है जो मादक द्रव्य की तस्करी के लिए विश्वविख्यात है, यह किस देश में है? तो यह, यह जो है मानव तस्करी के लिए विश्वविख्यात थाईलैंड, म्यांमार और लाओस देश का एक समूह है। थाईलैंड, म्यांमार और लाओस ये सभी का जो है सो एक समूह देश है। ये देश दक्षिण पूर्व एशियाई देश, ये सभी देश जो है दक्षिण पूर्व एशियाई देश है, आप सभी को याद रखना है। लाओस दक्षिण पूर्व एशियाई इकलौता स्थलबद्ध लैंडलॉक स्थलबद्ध लाओस जो है सो ये लैंडलॉक होता है, जो वो चारों साइड जो है सो पृथ्वी से घिरा हुआ देश को लैंडलॉक या स्थलबद्ध, स्थलबद्ध देश की श्रेणी में रखा जाता है। लाओस फ्रांस का उपनिवेश था। लाओस जो था वो फ्रांस का उपनिवेश। कोराट पठार थाईलैंड में स्थित, कोराट पठार जो है थाईलैंड में स्थित है, आप सभी को याद रखें। Question number seven, Gandhi film का निर्देशक किसने किया था? गांधी फिल्म का निर्देशक रिचर्ड एटनबरो के द्वारा किया गया था। रिचर्ड एटनबरो के द्वारा किया गया था। इस फिल्म में किंग्सले ने गांधी का बेन किंग्सले जो थे उन्होंने गांधी का किरदार निभाया था, आप सभी को याद रखना है। इस फिल्म के सर्वश्रेष्ठ परिधान हेतु भानु अथैया को, भानु अथैया को ऑस्कर से सम्मानित किया गया था, आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो वास वार्शिपिंग फॉल्स गॉड नामक पुस्तक के लेखक कौन है? वार्शिपिंग फॉल्स गॉड नामक पुस्तक के लेखक अरुण सॉरी है, Arun Shourie, Arun Shourie option C आपका सही आंसर होगा। अरुण शौरी भारत के जाने माने वकील, कानून विशेषज्ञ रह चुके हैं, आपको याद रखना है। सलमान रश्दी की बात की जाए तो इनका पुस्तक की बात की मिडनाइट चिल्ड्रन इनके पुस्तक का नाम है, जबकि ए सुटेबल बॉय के लेखक विक्रम सेठ है, आपको ये भी याद रखना है। The God of small things जो है अरुंधति राय की कृति है, आपको ये भी याद रखना है। Next question number nine, question के हिसाब से आपका अरुण शौरी जो है वर्शिपिंग फॉल्स गॉड गॉड्स के लेखक जो है सो अरुण शौरी है, आप सभी को याद रखना है। Next question number nine, Dronacharya पुरस्कार के संबंधित में कथन सही नहीं है। द्रोणाचार्य पुरस्कार, यह पुरस्कार विख्यात शिक्षकों को सम्मानित करने हेतु उन्नीस सौ पंचानवे में, सॉरी पचासी में आरंभ किया गया था। यह पुरस्कार यह पुरस्कार में गुरु द्रोणाचार्य की मूर्ति, पुरस्कार राशि तथा मान मान पत्र दिया जाता है, ये भी सही। पुरस्कार एक वर्ष में केवल एक प्रशिक्षकों को दिया जाता है, जो गलती है। पुरस्कार मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत युवा कार्यक्रम खेल विभाग द्वारा दिया जाता है, ये भी आपका सही है। तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा आंसर। द्रोणाचार्य पुरस्कार से कथन सही नहीं है, तो पुरस्कार एक व्यक्ति को नहीं कई व्यक्ति को एक साथ दिया जाता है। अब इससे रिलेटेड बात करें तो नियमित श्रेणी में जो है सो दस लाख रुपया दिया जाता है, जबकि जबकि लाइफ टाइम श्रेणी में जो है पंद्रह लाख रुपया का रुपया दिया जाता है, आपको याद रखना है। यह पुरस्कार जो है पंद्रह सॉरी उनतीस अगस्त को खेल दिवस के अवसर पर दिया जाता है। खेल दिवस की बात की जाए तो उनतीस अगस्त को मेजर ध्यानचंद के खे जन्म दिवस के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह पुरस्कार युवा कार्य मंत्रालय द्वारा दिया जाता है, आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन दस, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? दो जनवरी को जो है गुरु गोविंद सिंह जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो सही है। यह जो है सो सिख के दसवें गुरु हुए थे, आपको याद रखना है। तेईस जनवरी को जो है सो पराक्रम दिवस के रूप में सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट, भारतीय पर्यटन दिवस या मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये भी आपका सही है। तो ऑप्शन के हिसाब से उपरोक्त सभी सही आपका आंसर हो जाएगा। पर मतदाता दिवस या भारतीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है, आपको याद रखना है। Next eleven number question, Bharat की गिनती जना जनांकिकी लाभांश डेमोक्रेसी डिबी डिविडेंड वाले देश के रूप में की जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ जो है पंद्रह से चौंसठ वर्ष की आयु वर्ग की जनसंख्या सर्वाधिक रहती है, आपको ये भी याद रखना है। ऑप्शन सी बी आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, इंद्र युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच होता है? इंद्र युद्धाभ्यास रूस और भारत के बीच होता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की, स्वतंत्र भारत के प्रथम राज्यपाल कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राज्यपाल लॉर्ड माउंटबेटन हुए थे, आप सभी को याद रखना। ऑप्शन बी आपका सही आंसर है। उन्नीस सौ सैंतालीस के स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा भारत के वायसराय को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। भारत के अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन हुए थे, आप सभी को याद रखना है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, डीआरडीओ की स्थापना कब की गई? डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। इसका पूर्ण defence research and development organisation है। डीआरडीओ भारत सरकार की रक्षा मंत्रालय के अधीन एक सार्वजनिक उपकरण है, आप सभी को ये भी याद। डीआरडीओ के प्रमुख के वर्तमान वर्तमान में प्रमुख जो है सो जी सतीश रेड्डी है, आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट, मुखौटा किस राज्य का नृत्य है? मुखौटा जो है अरुणाचल प्रदेश का लोक नृत्य है, आप सभी को याद रखना। यह युद्ध युद्ध नृत्य की भी अरुणाचल प्रदेश, युद्ध नृत्य अरुणाचल प्रदेश का लोक नृत्य है। आपको सत्रिया असम का लोक नृत्य, सत्रिया जो है असम में सत्रिया लोक नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बातें हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन सिक्सटीन, भारत में समुद्र तल की सर्वाधिक ऊंचाई पर क्रिकेट मैदान किस राज्य में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है, आपको याद रखना है। हिमाचल प्रदेश के समुद्र तल से चौदह सौ सत्तावन मीटर की ऊंचाई पर स्थित चैल क्रिकेट स्टेडियम दुनिया का सबसे ऊंचा क्रिकेट स्टेडियम है, आप सभी को ये भी याद रखना है। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट की बात की, धर्मशाला में मैच के पूर्व स्थानीय देवताओं की पूजा की जाती है। इकाना स्टेडियम उत्तर प्रदेश के लखनऊ में स्थित, जो दुनिया के दस सबसे बड़ा स्टेडियम में शामिल है। दुनिया के सबसे बड़ा स्टेडियम की बात की जाए तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में है। दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम की बात की जाए तो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। नेक्स्ट सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा और खेलों को राष्ट्रीय राष्ट्रीय संस्था को भारतीय खेल प्राधिकरण कब शामिल किया गया था? तो यह जो है सो उन्नीस सौ सतासी में शामिल किया गया था, तो आपको याद रहे। भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को किया गया था। एसएआई का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है, आपको याद रखना है। एसएआई का पूर्ण रूप भारतीय भारतीय खेल प्राधिकरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, केरल के थुम्बा प्रसिद्ध है क्योंकि वहाँ जो है रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन है। रॉकेट ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। यह रॉकेट, यह एक रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन है।
इसरो का मुख्यालय की बात की जाए तो बेंगलुरु में स्थित है। इसे 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को स्थापित किया गया था। इस लॉन्च स्टेशन की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। थुम्बा जो है सो रॉकेट लॉन्च सेंटर की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। Next question number nineteen, one India girl पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह पुस्तक के लेखक चेतन भगत है, आपको याद रखना है। चेतन भगत जाने माने भारतीय उपन्यासकार हुए थे। The Roosevelt line, Chanakya Mantra, the Krishna की आदि अश्विनी संघी द्वारा लिखी गई पुस्तक है, आप सभी को याद रखना है। क्वेश्चन के हिसाब से आपका ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, भारतीय मूल में शिव अद्यारुई किसके आविष्कार से जुड़े हुए हैं? तो यह जो है ईमेल के आविष्कार से जुड़े हुए हैं, आपको याद रखना। ईमेल आविष्कार रे टॉमलिंसन और अद्यारुई के बीच आविष्कार के लेकर विवाद हुआ। डब्ल्यू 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 के आविष्कारक टिम बर्नर्स ली हुए थे। आप सभी को माउस के आविष्कारक की बात की जाए डगलस एंजल बर्ड हुए थे, आप सभी को याद रखना है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।